अज़े आप लोग तीट थाक हैं? तो स्टुडेंट्स आज हम माइक्रोएक्नॉमिक्स के अंदर नया चेप्टर स्टार्ट करने लेकर हैं उसका नाम है दा कॉस्ट ओफ टेक्जेशन तो स्टुडेंट्स आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको तीन चीज़ें सिखाऊंगा सबसे पहले कि अगर हमने डाइग्राम में साइज ओफ टेक्स देखना हो तो साइज ओफ टेक्स कहां पर होता है? कैसे मालूम किया जाता है? यह देखेंगे वो से नंबर पर टेक्स रेविण्यू अगर गौश्मन टेक्स रेविण्यू जनरेट कर रही है तो टेक्स कैसे कल्कुलेट होता है? वो मैं आपको सिखाऊंगा और तीसे नंबर पर स्टूइूर्ड जो सबसे इंपर्डरन चीज़न वो यह है कि जब गौश्मन टेक्स इंपास्ट कर रहती है चीज़न कोपर तो वो कंजीउमर सीर्प्रोस प्सट करती है? ठीक है? वो जा है वो प्रोडूर्डू़सर प्सट कर पर एक्स प्दैघन्य सबसे important जी तीसरी नमबर पर हम पढ़ाएंगे इस वीडियो के अंदर लेके students इन तीनों points को पढ़ने से पहले मैं आपको ज़रा previous जो chapter 6 हमने पढ़ा था हम उसको इतफा revise कर लेते हैं तो students मैंने उसको आपको बताया था tax के बारे में मैं आपको बताया था कि roads पर लगा दे ठीक है hospital बना दे national defense पर लगा दे इस तरह कि मैंने आपको बताया था ठीक है ठीक है यह students आपनी याद रखने है तो मैंने कुछ points students निकाले हैं मैं आपको आपके साँ share भी करता हूँ number one पर कि तो Texas students वो drive होता है कहां से which है between the price which seller receive and the price which buyer pay यह अपनी याद रखने students दूसर नुमर पर students मैंने आपको बताया था कि जो जब tax लग जाता है चीजों के उपर तो जो buyer होता है उसको हमेशा amount पहले से ज्यादा पी करना पड़ती है और जो seller होता है उसको हमेशा amount पहले से कम रसीव होती है यह आपने याद रखने है यह दूसरे नुमर पर students हमने पढ़ता है तीसरे नुमर पर मैंने आपको students बताया था कि जब tax लगता है यह government tax लगा देती है तो जो buying and selling of goods है वो पहले से काम हो जाएगी वो reviews हो जाएगी students ही तीसा point मैंने आपको chapter number 6 पर पढ़ाया था और चोथे नुमर पर जो students मैंने point पढ़ाया था वो सबसे important अब यह था कि चाहे tax seller पर लगे या buyer पर लगे सिर्फ दोनों सूर्थों में क्या होगा कि अगर seller पर लगता है तो हमारा जो supply कर वह वो shift कर देता है ठीक है left side पर यह आपनी याद रखना है और अगर buyer पर लगता है तो हमारा जो demand कर रहे हो वो shift कर जाता है left side पर लेकिन दोनों सूर्थों पर at the end जो affect होते हैं वो एक जैस से ही होते हैं इस chapter में हमने कोई ऐसी distinction नहीं करने ही याद रखना है तो चाहिए हम दोनों से जिसके open mercy text लगा दे उसकी डाइग्राम से हैं उसके जो affect है वो एक जैसे होंगा तो students यह मैंने आपको थोड़ा सा revise कर दिया अब हम आज के topic की तरफ चलते हैं जिसमें मैंने आप मैं वो कहां पहें तो मैं आप तो एक diagram से size of tax calculate करना सिखाता हूं students मैं आपको step by step students आके लेके जाओंगा तांके आपको चीजों को सीखना और पढ़ना असान हो जाए तो students सबसे पहले हम एक diagram में दो axis बना लेते हैं यह origin, X axis पर हमारे पास क्या होती है quantity और Y axis पर हमारे पास होती है class अब हम क्या करते हैं कि without tax यानि tax से पहले एक general equilibrium रा लेते हैं और हमें पता है कि equilibrium कहां पर होता है जहां पर demand पर supply intersect करते हैं हम सबसे पहले एक equilibrium बनाते हैं तो demand कैसे बनती students अब आपको पता है एक negative slope के अंदर ठीक है, demand करबा गया एक positive slope में हमारे पाँ supply करबा गया दोनग students अगर आप देखें तो एक जगा पे cut कर रहे हैं जहां पर students की cut कर रहे हैं उस जगा पे equilibrium हो गया है, वहाँ से हमें दो चीज़े में जाती है कौन पर से students, एक equilibrium price और दूसरे नमबर पर equilibrium quantity अब students यह वो price है जो without tax है यह आपने याँ रखने है, यानि यह वो price है जो without tax है, अभी tax apply नहीं हुआ ठीक है, और यह कौन सा एक quantity है यह students आपने याँ देखने है, quantity without tax और आप यह भी पता है, students के जहाँ पर demand और supply interest है, यह वो point होता है जहाँ पर buyer और seller maximum benefit obtain कर रहे होता है, ठीक है students यह आप आप कोछीज़ें के लिए रहोने चाहिए है अब students, जानी बादा जब tax लगेगा तो हमने तो पिछले chapter में पढ़ा था कि जब tax लगता है तो वो producer पर भी लग सकता है और consumer पर भी लग सकता है तो लेकिन मैंने जो सबसे important बात ही के बताए थी कि चाहे tax producer पर लेगे या consumer पर लेगे दोनों के करफ में तो different shifting होगी, लेकिन जो at the end effect है वो एक जैसा होगा इसलिए हम assume कर लेते हैं कि जो government है वो tax seller को पर लगा देती है अगर government students tax seller को पर लगा देती है तो मुझे बताएं कों सा curve shift करेगा कों सा करेगा supply curve ठीक है और supply curve की side पर shift करेगा left side पर क्यों मैंने आपको बता रहा था कि अगर जब government seller को पर tax लगा देती है जिससे seller जो है वो students disturb होता है discouragement होती हूस के अंदर वो क्या करता है जिस चीज़ को पर tax लगता है वो उस चीज़ की production को reduce कर देता है ठीक है तो उसे क्या होगा जो supply curve का upward left side पर shift कर जाएगा तो हम जूब करते है कि गवर्मेंट ने seller को पर tax लगा है तो अगर seller को पर tax लगेगा तो हमारा supply curve left side पर upward shift कर जाएगा फर्स करते है students ही हमारा पर supply curve with tax यानि आफ-tax हो है तो हमारा पास एक नया equilibrium आ गया ठीक है इसको E1 करते है students यहां से हमें वो प्राइस में लेगी which is pay by the buyer कोंसे प्राइस है students हमने यह पहले पढ़ लिगा होगा है कि वो प्राइस है price buyer pay ठीक है मैं आपको बदाया था कि equilibrium से उपर जो प्राइस होगी वो हमेशा वो प्राइस होती जो buyer pay कर रहा होता है यहां से students आपकर हम देखें तो हमारी जो quantity है वो पहले से काम हो जाती है ठीक है यह quantity with tax है यह आख एक्टर students तो हमने यह पढ़ा था कि जब tax लगता है तो जो quantity sold or buy है वो पहले से काम हो जाती है quantity with tax ठीक है अब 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 आप देखना चाहते है कि seller कितनी amount receive कर रहे हैं हम इसी point पर calculate कर सकते हूं और हम ही यह पता है कि यह amount क्योंसी amount है जो equilibrium points है नीचे है यानि price seller receive ठीक हो क्या students अब मैं आपको बताता हूं कि इस diagram में size of tax हो कहां पे होगा students मैं यहां पे इसको show करने के लिए आपको दो point ले देता हूं इस point को मैं A के लेता हूं इस point को मैं B के लेता हूं ठीक है तो students between A and B जो area है this area shows size of tax यह students आपने यहां रखने है और size of tax को किस से represent के रहते हैं T से और इसका मतलब क्या होता है tax per unit students यहां रखने है यानि जो government है वो एक unit के उपर कितना tax लगा रही है ठीक है इसको size of tax कहते हैं students तो मैंने आपको इस diagram में वो area दिखाया ठीक है जो show current इसको size of tax को अब students मैं आपको दूसरी diagram के अंदर tax revenue calculate करना सिखाता हूं कि government जो tax collect करती है वो किस तरह से calculate करेगी तो students अब मैं आपको एक tax revenue calculate करके दिखाता हूं numerical है ठीक है तो various के साथ तो हम students दो axis बना लेते हैं origin x-axis जिस पर हमारा पास quantity है y-axis जिस पर हमारा पास price है demand curve negative slope supply curve positive slope equilibrium और आपको पता है कि जाना पर दोनों intersect करते हैं कि वहाँ पर हमें एक ऐसी price मिलती है जिस पर दोनों agree होते हैं maximum benefit of payment करते हैं और वहाँ से हमें जो quantity मिलती हूँ equilibrium quantity मिलती हूँ without tax अब students मैंने कुछ values लगा कर आपको calculate करना दिखाता हूं चीक है students फर्स करें मैं assume कर लेता हूँ कि हमारी equilibrium price है वह है जी रुपीज 4 और हमारी जो equilibrium quantity है वह है students for example 100 अब students government ने यह कौन से दो points है without tax या अपनी आलेखने अब government जो है वह seller पर tax लगा देती है तो seller पर tax लगेगा तो supply पर क्या होगा left side पर upward shift करना है जिससे क्या होगा quantity sort पहले से काम होचा रेगी हमारे पास एक नया point आगया वहां से वह price आई जो के buyer pay करेगा तो अजारी बात है कि जब tax लगेगा तो जो buyer price pay करेगा वह पहले इस equilibrium price से ज्यादा होगी तो अगर मैंने equilibrium price 4 लियर जो buyer pay करेगा जो buyer pay करेगा जो 5 rupees पेग करेगा यहाँ रिखना आपने यह कोँ से price है price buyer pay चीक है students और यह कोँ से थी price without tax यह यहाँ रिखना है अब हम देखना शाहते हैं कि seller कितनी amount receive कर रहे तो हम ज्यूम कर लेते हैं तो हम इसको ज्यूम कर लेते हैं कि यह जी तीन रुपे जो हैं seller receive कर price seller receive चीक है और उससे जब टेक्स लगा को market के अंदर जो quantity sold है और buy है पहले से क्या होगी काम होगी हम ज्यूम कर लेते हैं कि पहले अगर सो चीजें जो seller प्रड्यूस कर रहा था और buyer सो चीजे purchase कर रहा था तो tax लगने की वज़ा से इसकी ratio काम होगी और आप यह 75 पे होगी रहा है ठीक है students अब हमने calculate करना students tax revenue कि government कितना revenue generate कर रही है तो मैंने क्या formula बताया था आपको tax revenue का formula क्या होता जी tax per unit multiply quantity sold यह आपनी आपक में तो students अकर हम देखें तो tax per unit जो tax per unit पर unit पर लगाया हो है अब students देखें कि seller कितनी amount receive कर रहा है तीन रुपे और buyer कितनी amount pay कर रहा है तो दोनों का difference कितना है दो रुपे कर अगर आप देखें तो दोनों का difference है जिसको हमने size of tax का था वो कितने दो रुपे यह इसका मतलब है कि दो रुपे per unit government tax वसूल कर रहा है अब हमने इसको multiply कर रहा है कि हमने कितने units sale किये तो students हम easy to calculate कर सकते हैं यह जो area हमारे पास जो आपको नीशे नजर आए students तो कितने units आपने sale किये 75 तो अगर students आपने 75 unit sale किये और एक unit के उपर government door पे tax वसूल कर रही है तो टोटल जो tax revenue कितना हो गया जी 150 ठीक है जो कि यह हमारे पास है एक rectangle में हमने कैसे calculate किये t multiply by q students मैंने आपको एक example के साब tax revenue calculate करना सिखाया अब students इस chapter में जो सबसा important चीज़ है जो हमारा तीसरा point है कि जब tax लगता है तो उसे consumer surplus पर या producer surplus पर या total surplus पर क्या effect पढ़ती है अब मैं आपको वह calculate करके दिखाता हूँ पहले diagram में आपको बना कर दिखाता हूँ थिर मैं उसको without tax और without tax आपको calculate करके उनका difference दिखाता हूँ students अब हम इस chapter के जो सबसे important topic है वो पढ़ने लगने है और वो है कि जब government tax impost करती है तो उससे consumer surplus के उपर, producer surplus के उपर और total surplus पर क्या effect पढ़ता है अब वह मैं आपको without tax और with tax calculate करके दिखाता हूँ तो उसको calculate करने से पहले students हम diagram में आ लेते हैं तो दो एक्से आगे हैं हम आपा students, price quantity demand कर negative slow supply कर positive slow दोनों जहां पर intersect के रहे हैं वहां से हमें दो चीज़े मिलगी students equilibrium price without tax equilibrium quantity without tax, अभी तक tax impose time तो students assume करते हैं कि जो government है वह tax लगा देती है seller को पर जब government seller को पर tax लगाए कि students तो हमारा जो supply curve है वह upward left side पर shift कर जाता है अब यहां से हम students calculate कर सकते हैं the price which buyer pay price buyer pay को हमें पता है कि जो equilibrium price से उपर होगी वह वह price होगी जो buyer pay कर देता है और जब tax लगता है तो students सारी बात है जो quantity है जो पहले sale हो रही थी और buyer purchase कर रहा था उसकी ratio पहले से कम बचाएगी अब students हम इस diagram से सबसे पहले without tax consumer surplus calculate करते है यानि tax लगने से पहले देखते हैं consumer surplus कितना था तो students अगर हम देखें तो मैंने आपको consumer surplus के बारे में क्या बताया था कि consumer surplus कों सा area होता है the area above the price and below the demand curve इस consumer surplus मैं यहाँ पे शोग कर देता हो a, b and c assume करते हैं कि अभी tax नहीं लगा और यह हमारा supply curve shift नहीं किया तो हमारा consumer surplus कों सा होगा the area above the price and below the demand curve यानि a plus b plus c अब students हम देखते हैं कि जब tax नहीं लगा तो उस वक्त हमारा producer surplus कितना है तो producer surplus के बारे में आपको क्या बताया था कि producer surplus हमराद वह area होता है जो कि below the price होते और above the supply curve मैं इसको भी point में शोग कर देता हूँ D, E और F यह देखें students below the price and above the supply curve तो यह हमारे पास आग गया D, E, or F तीसे नहीं तो students हम देखते हैं कि जब tax नहीं लगाता तो tax revenue क्या होगा तो simple सी बात है अभी tax लगे नहीं है तो tax revenue क्या होगा 0 और 4 नहीं पर हम कैल्कुलेट करते है total surplus तो student total surplus किसके equal है consumer surplus plus reducer surplus और tax revenue में 0 है तो अगर हम इन दोनों को add कर देदे हैं तो students लिए आ जाएगा हमारे पास consumer surplus था A plus B plus C और reducer surplus था D E और F तो इसका मतलब है सबको add कर दे तो हमारे पर total surplus आ जाएगा without tax तो students अब मैं आपको बताता हूँ कि जब government ने tax impose कर दिया तो उससे consumer surplus producer surplus और total surplus पर क्या effect पढ़ा तो सबसे पहले हम after tax calculate करते है students consumer surplus तो students अगर आप देखे तो आप यह जो B और D का area यह टेक्स revenue होगा है यह तो आप government केसे में चलागा तो consumer surplus अब हमारे पास एक triangle आपको नजर आ रही है सरफ क्या बचिए हमारे पास सरफ A उसके बगद हम calculate करें producer surplus तो producer surplus में अगर आप देखें तो tax revenue से अब जो नीचे वाला area है जो आपको एक triangle आजर आ रही है कौँसी वाला F वो आपके पास आगया after tax producer surplus अगर हम देखना चाहते हैं tax revenue के government के इससे में कितने पैसे आए यह कौँसा हिसा आया तो हम वह भी calculate कर सकते हैं तो tax revenue से students क्या हो गया मारे पास यह जो आपको एक rectangle आजर आ रही है जो के मैंने आपको पिछे डियाग्नामी calculate कर रही दिखाया है यह मारे पास आ गया B plus D अब students हम चोथे नबर पर calculate करते हैं total surplus तो total surplus में क्या आता है consumer surplus plus producer surplus लेकिन जब tax लग जाता है तो students उसके बाद जो tax revenue होगा it is also the part of total surplus देखें न मार्किट के अंदर तीनों लोग कमा रहे है तीनों को surplus हो रहा है consumer को भी surplus हो रहा है producer को भी surplus हो रहा है जो government है उसको भी surplus हो रहा है तो लेहाजा after tax आपने तो आपको total surplus बनेगा तो यह आपके पास बन जाएगा students a plus f plus b plus d अब students अगर आप देखें तो after tax एक area आपको और भी निज़र आ रहा है और वो area कोँस है c और e अब c और e students क्या है बहुत important अगर आप देखें तो before tax it is a part of total surplus ठीक है आपको c और e लेकिन जुहीं tax लगा तो tax ने market को affect किया उसके बाद c और e एक ऐसा area हो गया जो अब आपके total surplus का part नहीं रहा उसने आपके total surplus को reduce कर दिया इसका मतलब है कि c और e कोँसा area है which reduce the total surplus यह students आपने याद रहें ठीक है यानि ऐसा area में इसका students highlight कर देता हूं यानि ऐसा area जो अब आपके total surplus का part नहीं रहा ठीक है जो ना consumer के इसे में आया ना producer के इसे में आया और ना government के इसे में आया ठीक है यह कि यह कब डेट हुए after tax ठीक है तो वह हिसा जो after tax तीनों के हिसे में नहीं आया कुस area को क्या करते है dead weight loss students ही आपने याद रहने है तो dead weight loss की definition क्या हो दी है the fall in total surplus after the result of market distortion such as tax students clear हो गया आपको कि जब before tax tax से पहले हमारा total surplus है वह ज्यादा होता है लेकि जुही tax लग जाता है तो tax की वज़ा से हमारा consumer surplus भी effect होता है producer surplus भी effect होता है उनने कमी आ जाती है हमारा total surplus है वह भी कम हो जाता है और total surplus का कुछ area एसा होता है जो तीनो पार्टी के हिस्से में नहीं आता उस हिसे को हम कहते है dead weight loss students की आपने याद रखना है यानि यह जो QE और QT के दरिम्यान आता है यह जो area है यह ऐसा area है जो units sold नहीं हुए यानि यह वह हिस्सा है जो जिसकी वज़े से हमारा जो units है वो sale नहीं हुए students यह आपने याद रखना है तो आज students मैंने आपको चार चीज़ें calculate करना सिखा दी है एक मैंने आपको बताया है कि अगर हमने size of tax देखना हो तो वह कहां पर होता है डाग्रम में मैंने आपको बताया है कि अगर government tax revenue calculate करना चाहती है तो वह कैसे करेगी मैंने आपको बताया कि जब government tax लगा देती है तो उससे consumer surplus पर producer surplus पर total surplus पर क्या affect पड़ता है वह मैंने आपको calculate करके दिखाया ठीक है और वहां सब हमने एक जोत्य नंबर पर जो सबसे important चीज calculate की है वह जी dead weight loss यानि जब tax लगता है तो हमारा कुछ area total surplus में कमी कर रहता है उस area को हम dead weight loss कहते हैं total area होता है जहां पर हमारी quantity sale नहीं होती है तो students अमीद करता हूँ कि आपको आज का जो हमारा lecture है वह आपको clear हो गया होता इंशाला next lecture में इसी chapter का जो बाकी part है students वो मैं आपके साथ share करूँआ Thank you very much